हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी को BASIC SIKSHA के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। तो कैसे हैं आप सभी लोग? आज जो है क्लास जो है बेटा थोड़ा सा डिले हो गया है, ठीक है। आज थोड़ा ट्रैफिक ज़्यादा था बनारस में, ठीक है, इस वजह से जो है थोड़ी सी डिले हो गई है हनुमान जयंती की वजह से। तो सबसे पहले तो बच्चे जितने भी लोग जुड़े हुए हैं सभी को जो है हनुमान जयंती की बहुत बहुत शुभकामनाएँ बच्चों। और चलिए आज जो है बच्चों हम लोग शुरू करने वाले हैं हॉर्टिकल्चर के दो इंपॉर्टेंट अन्य वेजिटेबल क्रॉप्स, जिसमें Chilli और ओकरा। अगर आप देखोगे तो एग्रीकल्चरल एग्जाम्स में अगर वेजिटेबल साइंस से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे टमाटर और ब्रिंजल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वैसे ही Chilli और ओकरा से भी आपके जो है हर एग्जाम में आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है बच्चों। तो फटाफट जुड़ जाइए ताकि आज की क्लास जो हम लोग शुरू कर सके बच्चों। तो देखते हैं कौन-कौन जो है आ चुके हैं। हाँ, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, हाँ वेरी गुड मॉर्निंग, जय जवान जय किसान बच्चों। हाँ good evening, good morning, good morning. चलो ठीक है बच्चों, तो एक और चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि एक और CUET में जो है एक और यूनिवर्सिटी ऐड हुआ है, इस पे हम लोग डिटेल आपको बाद में बताएंगे। एक मेवाड़ यूनिवर्सिटी जो है ये भी ऐड हुआ है बच्चों, जिसमें आपको BSc honours agriculture की डिग्री CUET के थ्रू मिलेगा, ठीक है। इस पे डिटेल्ड बातें हम लोग करेंगे इस क्लास के बाद। चलो गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, हाँ happy Mahavir Jayanti, same to you बेटा। चलिए भाई लोग सर क्यों नहीं आ रहा, आ गए बेटा, चलो ठीक है, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। एक बार सभी लोग जो है बच्चों जो भी इस बच-, चैनल पे अभी आ चुके हैं सभी लोग इसको एक बार शेयर कर दीजिए, ताकि आपके जितने भी एग्रीकल्चर एस्पिरेंट्स हैं जो CUET, ICAR या फिर आपके state level agricultural exams for UG courses की तैयारी कर रहे हैं सभी जो है जुड़ सके। हाँ वीडियो नहीं आ रहा, आ रहा होगा बेटा, देख लो एक बार। सर जी कहाँ मिलेंगे? मिल सकते हो बेटा, जैसे आप BHU जब भी आओगे तो वहाँ पे हमसे मिल सकते हैं आप, ठीक है। Good morning Mayank, good morning. Mewar university Rajasthan में बच्चा, ठीक है। इसमें डिटेल्ड हम लोग वीडियोस आप लोगों को इसकी क्लास के बाद मैं तुरंत आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। अब जो है बच्चों आज की क्लास हम लोग शुरू करते हैं। हाँ जय जवान जय किसान, गुड मॉर्निंग, फाइन बेटा सब। चलिए अब जो है आज हम लोग शुरू करने वाले हैं मिर्च के बारे में बच्चों, ठीक है। तो मिर्च से अगर हम बात करें तो सोलेनेसी कुल के, जैसे आप लोगों को कल मैंने टमा-, टमाटर बताया था, टोमेटो और ब्रिंजल, वो भी हमारे सोलेनेसी कुल के पौधे थे। तो आज से जो है हम लोग क्लास शुरू करने वाले हैं Chilli यानी कि मिर्च के बारे में। तो मिर्च जो है बच्चों इसका वनस्पतिक नाम होता है कैप्सिकम स्पेसिस। अब देखो कैप्सिकम एनम होता है इसका, ठीक है। जैसे शिमला मिर्च और मिर्च दोनों को अलग-अलग तरीके से हम लोग पढ़ेंगे, दोनों से रिलेटेड दो को अलग-अलग क्वेश्चंस आते हैं तो उसके बारे में बताऊंगा, ठीक है। कैलिफोर्निया वंडर जो है वो हमारा मिर्च का वैरायटी है, और लेकिन मेनली जो है वो बच्चों शिमला मिर्च की वैरायटी है। तो इस तरह से हम लोग दोनों को सेपरेटली आप लोगों को आज पढ़ाया जाएगा, ठीक है। हाँ जूलॉजी और बॉटनी की क्लासेस भी होंगी आकृति राय, ठीक है, परेशान नहीं होना, आप लोगों को टाइम टेबल के हिसाब से जो आपकी बायोलॉजी की क्लासेस भी शेड्यूल किया जाएगा, ठीक है। चलिए ओके।
ठीक है, मेवाड़ यूनिवर्सिटी में हम लोग डिटेल बातें करेंगे। चलो ठीक है, तो अब जो है शुरू करते हैं बच्चों। इसकी कुल जो होती है बच्चा, यानी कि परिवार जो है किस परिवार से बिलोंग करता है, सोलेनेसी। तो देखो जितने भी हमारे सोलेनेसियस क्रॉप होते हैं उन सभी की एक खासियत होता है कि पोटासियम वाला खाद में आप केसीएल का यूज नहीं करोगे। क्या केसीएल का यूज इसलिए नहीं किया जाता है क्योंकि ये जो होते हैं ये क्लोरीन सेंसिटिव होते हैं बच्चा। क्या होता है, क्लोरीन सेंसिटिव। और क्लोरीन सेंसिटिव होने के कारण से क्या होता है, जितने भी सोलेनेसी कुल का, चाहे आलू हो, आलू में जो कुरकुरापन कम हो जाती है, जैसे चिप्स आप खाते हो लेज वगैरह, तो जो क्रिस्पीनेस होता है वो कम हो जाता है। इस तरह से टमाटर में भी आप केसीएल यूज नहीं करते हो, इसमें भी बच्चों इसकी जो तीखापन होती है वो कम हो जाती है। तो इस तरह से ये सब जो है डिमेरिट्स होते हैं सोलेनेसियस कुल के पौधों में केसीएल का इसीलिए प्रयोग नहीं करना चाहिए। केसीएल बोले तो एमओपी बच्चों, ठीक है, म्यूरेट ऑफ पोटास, इसका प्रयोग इसीलिए नहीं होना चाहिए, ठीक, इस चीज को भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। उसके बाद इसकी उत्पत्ति स्थान जो है बच्चों मेक्सिको या फिर कहीं कहीं आपको साउथ अमेरिका भी देखने को मिलेगा, ठीक है, तो इस चीज को ध्यान दीजिएगा। इसका उत्पत्ति स्थान जो है मेक्सिको या फिर साउथ अमेरिका। एंथेसिस मतलब होता है फ्लोरल बर्ड्स की ओपनिंग। जैसे आप देखते हो एक होता है टर्म इमास्कुलेशन और एक होता है टर्म एंथेसिस। इमास्कुलेशन में क्या करते हैं हम लोग, जो पराग के कण होते हैं, जो एंथर्स होते हैं, पराग कोश होते हैं, उसको काट के हटा दिया, रिमूव कर दिया जाता है। उसी प्रोसेस को क्या कहते हैं, इमास्कुलेशन। और उसमें से जो पॉलन ग्रेन होता है उसको कलेक्ट किया जाता है और अगले सुबह बच्चों टारगेटेड ओवरी में स्टिग्मा पे जो उसको ड्रॉप कर दिया, उसको स्प्रे कर दिया जाता है। तो जो स्प्रे करने की जो प्रोसेस होती है, फ्लोरल बर्ड्स की जो ओपनिंग की जो प्रोसेस होती है, उसको हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, एंथेसिस कहते हैं। तो यहाँ जो एंथेसिस का जो समय होता है बच्चों वो अर्ली मॉर्निंग में होता है। जनरली अगर हम बात करेंगे, देखिए हर किसी पौधे में आपको ये पूछा जाता है कि इमास्कुलेशन का समय क्या होना चाहिए, एंथेसिस का समय क्या होना चाहिए। तो एक कॉन्सेप्ट, रामबाण कॉन्सेप्ट समझ लो कि इमास्कुलेशन जो होता है बच्चों हमेशा इवनिंग या आफ्टरनून के टाइम पे, चार से छः बजे की जो टाइम होती है PM, four to six PM का समय जो होता है वो उपयुक्त माना जाता है इमास्कुलेशन के लिए। लेकिन बच्चों एंथेसिस के लिए जो आपका हमेशा मॉर्निंग का समय होता है, ठीक है, तो इसलिए एंथेसिस यहाँ पर कितने बजे करते हैं हम लोग, मॉर्निंग पाँच बजे, सुबह पाँच बजे का जो समय होता है वो बच्चों एंथेसिस के लिए सबसे उपयुक्त माना जाता है। चलिए ठीक है सर, वॉइस बहुत ही कम है, लेकिन बच्चों ठीक है बच्चों, देखो आपके इनसे कोई दिक्कत होगा, यहाँ से तो आवाज़ ठीक है, ठीक है, चलो ओके। केमिस्ट्री की क्लास नहीं थी, हाँ कल केमिस्ट्री क्लास नहीं थी बच्चों, ठीक है, टाइम टेबल के हिसाब से जो है कल केमिस्ट्री की क्लास आपकी नहीं थी, आज भी नहीं होगी, ठीक। तो इस तरह से आपके फोर डेज जो है क्लास लगाई गई थी। रिसेंटली हम लोग प्रैक्टिस कोशिश कर रहे हैं कि आपको एवरी डे जो है इन सब सब्जेक्ट्स की क्लास मिल सके बच्चों, ठीक है। इमास्कुलेशन क्या होता है, चलो ठीक है, इमास्कुलेशन का मतलब होता है बच्चों, Process of removal of anther. जैसे अगर हम बात करते हैं एक फ्लावर की बात यहां कर लें, और ये हमारा फ्लावर है मान लो, तो ये जो पोर्शन है इसको हम लोग क्या कहते हैं, एंथर कहते हैं, और इसको हम लोग क्या कहते हैं, फिलामेंट कहते हैं, ठीक है। तो ये जो एंथर होती है ना, इसको रिमूव करने का, इसको काटने की, इसको हटा देने की प्रक्रिया, प्रोसेस जो होती है बच्चों, इसी को हम लोग इमास्कुलेशन कहते हैं। और ये नॉर्मली इमास्कुलेशन जो होती है बच्चों, ये आफ्टरनून या फिर इवनिंग का समय जो होता है, आफ्टरनून के समय में कह लो या इवनिंग का समय, मतलब four to six P M वाली जो है टाइम होती है, ये ज़्यादातर उपयुक्त होता है। अब एंथेसिस का मतलब क्या होता है कि फ्लोरल बर्ड का ओपनिंग करके अगर ये पराग के कण अगर उसमें डिपॉजिट कर रहे थे इसके लिए, तो एंथेसिस के लिए नॉर्मली जो होता है बच्चों वो मॉर्निंग का टाइम जो है ज़्यादा उपयुक्त माना जाता है, ठीक है। तो यही था आपका एंथेसिस और इमास्कुलेशन में जो आप लोग पूछ रहे थे। एंथेसिस क्या होता है, यही जो फ्लोरल बर्ड्स ओपनिंग होंगे, ये पराग के कण जो डाला जाएगा उस प्रोसेस को हम लोग एंथेसिस कहते हैं, ठीक है। चलो ओके, हाँ मिल जाएगा बच्चों बायोलॉजी की क्लासेस भी, परेशान मत होइए बायोलॉजी की वजह से आप लोग, ठीक है, मिलेगा आपको सारी सब्जेक्ट की क्लासेस मिलेंगे। चलिए उसके बाद जो है बच्चों नेक्स्ट हम लोग जो बात कर रहे थे एंथेसिस के अलावा यहाँ पे chilli is the rich source of vitamin C. अब देखो बच्चों विटामिन सी ना, जिसे एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है, ये one of the favourite vitamin में से है। अगर एग्रीकल्चर एग्जाम के क्वेश्चंस देखें तो एग्रीकल्चरल एग्जाम्स में विटामिन सी जो one of the favourite question है। कैसे फेवरेट क्वेश्चन है, तो कई बार क्वेश्चन पूछ देता है कि विटामिन सी सबसे ज्यादा कहाँ पाया जाएगा, और आपके ऑप्शंस जो है बदल बदल के दिए जाते हैं। तो आपको ये चीज ध्यान देना, सबसे ज्यादा बारबाडस चेरी में, फिर आंवला में, फिर नींबू वर्गीय फल में, और फिर जो है बच्चों Chilli में, ठीक। तो इस तरह से अगर आप याद करोगे तो अगर आपके ऑप्शन में ये तीन नहीं दिए रहेंगे, ना चेरी दिया रहेगा, ना आंवला, ना सिट्रस, तब कौन सा आपका जो वेजिटेबल होगा जो रिच होगा वो Chilli होगा, ठीक है। इस चीज को ध्यान देना। और अगर इन सबसे भी मात्रा ज्यादा जो होता है बच्चों वो बथुआ के पत्तियों में पाया जाता है, ठीक। तो इसके बाद हम लोग बात करते हैं रेड कलर ऑफ Chilli जो होती है वो कैप्साज़ैंथिन के कारण से होता है। इसका लाल रंग, ठीक है, लाल रंग जो होती है मिर्ची की, जब पक जाते हैं तो मिर्ची जब सूखती है उस समय लाल रंग जो होती है वो कैप्साज़ैंथिन के कारण से होता है। ये भी पॉइंट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगला क्वेश्चन बच्चों आप लोगों के एग्जाम में जो पूछा जाता है मिर्च से रिलेटेड, उसको देख लेते हैं। पंजेंसी यानी कि तीखापन, मिर्च का जो तीखापन होता है बच्चों वो कैप्सासिन या फिर कैप्सिकुटीन, ठीक है, ये दोनों ही चीजें कैप्सासिन या कैप्सिकुटीन के कारण से होता है। क्या होता है बच्चों, कैप्सासिन या कैप्सिकुटीन के कारण से जो आपका यहाँ पे पंजेंसी यानी कि मिर्च में तीखापन की समस्या आती है, कैप्सासिन या फिर कैप्सिकुटीन के कारण से। इस चीज को नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट है बच्चों आप सभी के सामने अगला पॉइंट जिससे पूछा जाता है मेजर पेस्ट ऑफ Chilli, जिसको थ्रिप्स कहते हैं। अब देखो एक चीज बता देते हैं आप लोगों को, एक एएफओ जो एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर का पेपर होता है उसमें भी क्वेश्चन ये पूछा गया था बच्चों, ठीक है, एक क्वेश्चन पूछा गया था इसमें कि सबसे ज्यादा मतलब जो leaf curl virus, leaf curl disease जो होता है मिर्च में, वो किसके कारण से प्रसारित होती है? तो देखो हमेशा लीफ कर्ल जो हम लोग पढ़ते आ रहे हैं वो व्हाइट फ्लाई यानी कि सफेद मक्खी से होती है, लेकिन मिर्च के केस में जो है ये थ्रिप्स जो है ये क्या है, वेक्टर है। किस चीज के लिए वेक्टर है बच्चों? Vector of leaf curl disease, जिसमें पत्ती जो मुड़ जाते हैं ना, लीफ कर्ल डिजीज का वेक्टर का काम करता है, यानी कि वाहक। वेक्टर को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों? वाहक। ठीक है, तो रेफ लीफ कर्ल डिजीज में जो है वाहक का कार्य कौन करता है? तो थ्रिप्स करता है। यानी कि देखो कोई भी अगर वायरल डिजीज की बात करते हो, यानी कि विषाणु जनित रोग की बात करते हैं, तो हर एक विषाणु जनित रोग में ना एक वेक्टर की जरूरत होती है जो एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरण करने का कार्य करता है, तो वो वेक्टर हमारा क्या हो जाता है, थ्रिप्स हो जाता है इसके केस में। नेक्स्ट है बच्चों डाईबैक डिजीज या एंथ्रेक्नोज जो कहते हैं, ये हमारा फंगस कोलेटोट्राइकम कैप्सेसाई के कारण से होता है। अब एक और मंत्र जान लो कि किसी भी पौधे में, ध्यान से सुनिएगा, किसी भी पौधे में अगर एंथ्रेक्नोज बीमारी की बात हो रही है, ठीक है, गौर फरमाना, एंथ्रेक्नोज बीमारी की बात हो रही है तो वो किस कवक के कारण से होगा? हमेशा कोलेटोट्राइकम के कारण से होगा। बस इसका जेनस सेम रहेगा, स्पेसीज इसके बदल जाएंगे। जैसे भैया कैप्सेसिन में हो रहा है, कैप्सेजेंथिन, कैप्सिसिन, इस तरह से पढ़ते हो तो वो हमारा क्या हो जा रहा है, कैप्सिसी हो जा रहा है। किसी और पौधे में कोलेटोट्राइकम फलकेटम हो जाता है शुगर केन में। तो इसी तरह से अलग अलग पौधों में जो है इसके स्पेसीज बदलेंगे लेकिन जेनस हमारा सेम रहेगा। तो एंथ्रेक्नोज कहीं भी दिखे कोलेटोट्राइकम को हमें ऑप्शन में चूज कर लेना है। ठीक, तो इस चीज को ध्यान दीजिएगा। चलिए, और किसी को कोई समस्या है, किसी को कोई दिक्कत? चलिए ठीक है, कोई डाउट नहीं है तो चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं फिर हम लोग। इसमें सबसे ज्यादा विटामिन बी पाया जाता है, ठीक, थ्रिप्स। हाँ, चिनोपोडियम में, बथुआ में जो है विटामिन ए पाया जाता है, सही बात है। सर बीएससी एग्रीकल्चर का न्यू बैच है। देखो बच्चा बीएससी एग्रीकल्चर की न्यू बैच जो है अभी जो है कोर्सेस अभी आई नहीं है, ठीक, तो आप लोग की सारी क्लासेस एग्रीकल्चर की जो आप प्लेलिस्ट में जाके देखोगे तो सारी क्लासेस ऑलरेडी आपको मिलेंगे, ठीक है। रेड नॉट ऑफ कोकोनट भी कोलेटोट्राइकम की वजह से होता है, हाँ चलिए ठीक है, नो डाउट। चलो ओके बच्चों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो आपको एन ए ए, जिसको हम लोग कहते हैं बच्चों नेफ्थेलिन एसिटिक एसिड, क्या कहते हैं? नेफ्थेलिन एसिटिक एसिड। तो नेफ्थेलिन एसिटिक एसिड जो होता है ना बच्चों, ये हमारा क्या है, एक तरह का ऑक्सीजन है। 10 ppm use करके इसमें फल गिरना, जो फलों के जो ड्रॉप होती है उसको N A A at the rate ten P P M का उपयोग करके फलों को गिरने को नियंत्रण करने के लिए किया जाता है। यानी कि फलों में जो गिरने की समस्या होती है, जो फ्रूट फॉल होता है, उसको प्रिवेंट करने के लिए, उसको रोकने के लिए जो है बच्चों एन ए ए का प्रयोग करते हैं, यानी कि नेफ्थेलिन एसिटिक एसिड का।
चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। हम्म सर एग्रीकल्चर का एंट्रेंस का एग्जाम बैच है, हाँ है बच्चों, इसमें आप कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद India is the largest producer, consumer and exporter of chilli in world, यानी कि विश्व में भारत क्या है तो सबसे बड़ा उत्पादक है, उपभोगकर्ता है और निर्यातक है, ठीक है। किसके लिए? Chilli के लिए। यानी कि विश्व में सबसे ज्यादा मिर्च उत्पादन कहां पर होती है? भारत में होती है। सबसे ज्यादा कंज्यूम यानी कि जो खाना खाते हैं तो हम लोग वैसे ऑब्वियसली अगर अन्य विश्व के अन्य देशों के तुलना में अगर देखोगे तो हम लोग ज़्यादा तीखा, ज़्यादा मसालेदार खाना खाने के लिए जाने जाते हैं। जैसे कोई भी अगर फॉरेनर्स आते हैं तो उनको इंडिया में फूड हैबिट जो है काफ़ी अट्रैक्ट करता है। क्यों? क्योंकि हम लोग की जो फूड हैबिट है ना वो लोग बहुत कम मसाला वसाला कंज्यूम करते हैं, लेकिन हमारे यहाँ जो है मसाला जो है कंज्यूम ज़्यादा किया जाता है, इसलिए हम लोग के यहाँ इसकी ज़्यादा कंज्यूमर भी Chilli के लिए जो है इंडिया में ही होगी, ठीक। उसके बाद आगे बढ़ते हैं बच्चों, Andhra Pradesh is pioneer in chilli production. अगर बात करेंगे यहाँ भारत के अंदर तो आंध्र प्रदेश जो है सबसे लीड प्रोड्यूसर है किसके लिए? Chilli के लिए। और एक चीज और, ये जो प्रोडक्शन और एरिया का जो डाटा है ना, ये जैसे एग्जाम से पूर्व जब गवर्नमेंट का जो 2021-22 की जो डाटा आ जाती है तो उस पर बेस्ड होकर आप लोगों को करंट अफेयर, एग्रीकल्चर के करंट अफेयर का क्लास जो आप लोगों को एग्जाम से पूर्व जो है दो तीन लेक्चर्स जो है मैं लेने वाला हूँ, ठीक है, जिसमें आपको सारा एग्रोनॉमी, हॉर्टिकल्चर के जितने भी फसल है ना, सभी का क्षेत्रफल कहाँ ज़्यादा है, किस राज्य में है और कितना उत्पादन हुआ है, ये सब चीज़ें जरूरी है, क्योंकि इसमें रैंकिंग वाइज कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है बता देते हैं। कई बार एक बार पूछा गया था क्वेश्चन आईसीआर में, इनमें से कौन सा अनाज सबसे ज्यादा भारत में उत्पादन होता है, इनमें से कौन सा अनाज सबसे ज्यादा उत्पादन होता है, तो इसके लिए तो आपको पहले सारे अनाज का जो इस साल का डाटा होगा वो जरूरी होगा, तो इसलिए इस सब पे बेस्ट जो हम लोग लास्ट में करेंगे, ठीक है, करंट अफेयर्स की दो तीन क्लासेस जो आप लोग को मिलेगा, ठीक। नेक्स्ट है leaf curl is a viral disease that is transmitted by thrips, यही थ्रिप्स द्वारा प्रसारित होती है और ये लीफ कर्ल क्या है, विषाणु जनित रोग है, यानी कि विषाणु यानी बोले तो वायरस के द्वारा होने वाला रोग है। नेक्स्ट है बच्चों फ्रूट रॉट यानी कि फल सड़न को रोकने के लिए जो है हम लोग कैल्शियम नाइट्रेट का प्रयोग करते हैं। कैल्शियम नाइट्रेट का अगर आप छिड़काव कर देते हो वन लीटर प्रति हेक्टर के दर से, तो इसके कारण से जो है आपका फलों का सड़ना यानी कि फ्रूट रॉट जिसे फल सड़न कहते हैं, इसकी समस्या जो है आपके पौधों में नहीं होगा, ठीक, इस चीज को ध्यान दें। नेक्स्ट है बच्चों बीज दर यानी कि सीड रेट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। बीज दर मतलब एक हेक्टर में बुआई है तो कितना मिर्च का बीज की आवश्यकता होती है, तो देखो एक से डेढ़ के जी, ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया है आईसीएआर, BHU और बिहार कंबाइन दोनों के लिए, ठीक, सबके लिए इंपॉर्टेंट है ये Chilli का बीज दर। लेकिन अगर कैप्सिकम की बात करोगे तो 250 ग्राम बीज प्रति हेक्टर के हिसाब से यूज किया जाता है। अब कई बार क्वेश्चन पूछ देता है कि जैसे हम लोग सब्जी की फसलों की बात करते हैं तो सब्जी में ट्रांसप्लांटिंग किया जाता है, रोपान किया जाता है, ठीक है। जैसे आप जाते हो बीज भंडार में। तो कुछ लोग क्या करते हैं, बीज का, जैसे कोई भी सब्जी का बीज लेकर आते हैं, अपने घर में स्वयं से नर्सरी तैयार करते हैं और फिर उसको ट्रांसप्लांट करते हैं, ये भी कर सकते हो। यही तो कुछ लोग क्या करते हैं, जैसे आप जाओगे तो सीडलिंग ही आपको बीज भंडार में मिलता है। जैसे सुबह सुबह अगर आप जाओगे किसी बीज भंडार के दुकान पे तो वहाँ पे आपको पौधों पौधे मिलते हैं, जैसे मिर्च के पौधे, बैंगन के पौधे, टमाटर के पौधे आपको मिलते हैं जो ट्रांसप्लांटिंग के लिए उपयुक्त होते हैं। तो उसको ले आके आप भी ट्रांसप्लांटिंग करा के अपने पौधे लगा सकते हैं। तो वो ट्रांसप्लांटिंग के लिए जो है बच्चों कितना दिन का सीडलिंग होना चाहिए, तो 35 से 45 डेज ओल्ड सीडलिंग जो होती है वो ज़्यादा उपयुक्त होता है। किसके लिए? रोपान विधि के लिए, जिसमें आप बीज नहीं, वहाँ से पौधा लेकर आके फिर आप अपना खेत में लगाओगे। तो तीस से पैंतीस से पैंतालीस दिन की अवधि का जो पौधा होता है वो रोपान के लिए सबसे उपयुक्त माना जाता है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान देना है। चलो ठीक है, कोई बात नहीं। अगर आप कैल्शियम नाइट्रेट देखो बच्चा, देखो फल सड़न जो होती है उसमें आपको कैल्शियम की बहुत मेजर रोल होता है, कैल्शियम, बोरोन और पोटेशियम, ठीक है, और नाइट्रोजन, ये दोनों ही चीजें आपको कैल्शियम नाइट्रेट के माध्यम से मिल जाता है, ठीक है। इसलिए हम लोग इसकी छिड़काव करते हैं, ये दोनों ही पोषक तत्व जो है वहां पे मिल जाता है। मिर्च का संकरण किस्म भी है, ठीक है, अभी बताएंगे जब हम लोग आएंगे अभी वेराइटीज में तो उसमें आपको बताया जाएगा, ठीक। सर आईसीआर एग्जाम के बैच कितने बजे से है? देखो बच्चा, ये जो आपको पढ़ाया जा रहा है, ठीक है, ये आपके आईसीआर के लिए इंपॉर्टेंट है, BHU/DU/AU/JNU के लिए और आपके स्टेट लेवल एग्जाम्स के लिए, ठीक है। अलग से जो आईसीआर के बैच जो है अभी आया नहीं है, जल्दी हम लोग शुरू करने वाले हैं, ठीक है, आईसीआर की बैचेज जैसे फॉर्म अनाउंस होने के बाद जो आप लोग को बैचेज मिलेंगे, ठीक है, परेशान नहीं होना आईसीआर के लिए, क्योंकि ये है यहाँ जो CUET के लिए मेनली जो फोकस्ड है हम लोग का ये बैच CUET के लिए है, ठीक है। एकलव्य बैच का मुख्य उद्देश्य जो है CUET के बच्चों के लिए है, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट जो है यहाँ पे पॉइंट है कि मिर्च जो है tropical and sub tropical climate में इसको ग्रो किया जा सकता है और ये हमारा वार्म सीजन क्रॉप है, वार्म एंड ह्यूमिड क्लाइमेट, यानी कि गर्म और उष्ण जो होती है ऐसे जलवायु में, और टेम्परेचर ऑफ 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड जो है आवश्यकता होती है। तो the chilli is a plant of tropical and sub tropical region and it grows well in warm season crop, ठीक है। वार्म सीजन वेजिटेबल है और ट्रॉपिकल मतलब उष्णकटिबंधीय में भी और उपोष्ण कटिबंधीय दोनों में जो है इसकी खेती की जा सकती है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि लो मॉइस्चर अगर हो गया सॉइल में, कब? जब फल बनने के समय, फ्रूट फॉर्मेशन के दौरान, तो इसके कारण से क्या होता है, फ्रूट ड्रॉप की समस्या आती है और इसके जो बर्ड्स होते हैं, फ्लोरल बर्ड्स होते हैं, वो डेहिसेंस, डिब्लोजम गिर जाते हैं। तो ये तो आपको ऑब्वियसली देखो हर एक बस लैंग्वेज थोड़ा सा बदल जाता है, लेकिन मूल जो कॉन्सेप्ट है ना वही है कि पुष्पन से पूर्व और फल विकास के समय अगर मॉइस्चर स्ट्रेस आपके पौधे में आ गई, यानी कि अगर वहां पे नमी की कमी हो गई, तो आपके पौधे में जो है फल झड़ जाएंगे और फूल झड़ जाएंगे। ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको एग्रोनॉमी से बताते आ रहा हूँ। जो बच्चे एग्रोनॉमी से लेक्चर्स कर रहे हैं उनको तभी से आपको ये पता होगा कि मेन जो ये मंत्र जो आपको मूल मंत्र जो है एग्रोनॉमी में दिया गया था, वही मंत्र आपको हर पौधे में काम आएगा।
ठीक है। आप अगर खेतों में भी जाओगे तो वहां पर भी आपको यही चीज देखने को मिलेगा, पुष्पन से पूर्व और फल विकास के समय, ये हमेशा से सिंचाई के लिए क्रांतिकारी अवस्था रही है। भले ही टर्म्स जो है थोड़ा बहुत बदल जाते हैं, लैंग्वेज बदल जाएंगे, लेकिन जो आपकी मेन थीम रहेगा वो वही रहेगा, ठीक। तो यहाँ पर भी बच्चों अगर ब्लॉसम डेवलपमेंट यानी कि पुष्पन के समय और बच्चों यहाँ पे फ्रूट फॉर्मेशन के समय अगर आपने सिंचाई सही से नहीं दिया तो उसके कारण से डिब्लॉसमिंग और फ्रूट ड्रॉप की समस्या आपको देखने को मिलेगा। और excessive rainfall is detrimental to the crop because it brings about defoliation and rotting of the plant. अगर एक्सेसिव रेनफॉल हो जाता है, जैसे तुम लोग सिंपल गांव घर में जितने भी बच्चे ग्रामीण क्षेत्र से जुड़े हुए हैं वो लोग बताना बच्चों कि आप जब सब्जी की खेती करते हो बेटा, हाँ Chilli विंटर में भी उगाया जाता है। देखो सब्जी वाले जितने फसल है ना वो ऑल अराउंड ईयर हम लोग उगा सकते हैं, उगाते हैं, लेकिन नॉर्मली जो एक क्लाइमेट की जिसकी आवश्यकता होती है उस हिसाब से हम लोग यहाँ पे वार्म एंड ह्यूमिड क्लाइमेट की बात करते हैं, ठीक है। चलो एक चीज़ और मैं बता रहा था आप लोगों को, कभी भी देखते होगे at the rate means widely use ना, नहीं, एट the rate का मतलब होता है कितनी मात्रा में यूज कर रहे हैं, ठीक। यहाँ पे जैसे आपको देखे होगे at the rate one litre प्रति हेक्टर, तो वाइडली यूज में नहीं, कितने मात्रा में हम लोग यूज करते हैं, तो एक लीटर प्रति हेक्टर के दर से, एप्लीकेशन दर समझ सकते हो एट the rate का मतलब, ठीक। आईसीआर के फॉर्म्स आएंगे बच्चा इस मंथ के एंड या मई फर्स्ट वीक तक आ जाएगा, ठीक है। चलो ओके, जो हम लोग बात कर रहे थे यहाँ पे मेन जो बातें हो रही थी वो था कि सब्जी वाली जो फसल उगाते हो ना, हमेशा आप देखते हो कि जमीन को थोड़ा सा उठा, ऊंचा जमीन पे हम लोग लगाते हैं, ऐसे गड्ढों में जो है सब्जी की खेती नहीं की जाती है। जहाँ धान गेहूं की खेती कर सकते हो वैसे गड्ढों वाली जमीन पे नहीं खेती की जाती है। इसका मेन रीजन क्या है, तो इसका रीजन ये है बच्चों कि अगर वहां पे जल भराव हो गया या फिर पानी जम गया तो आपके पौधे में सड़न हो जाती है, उसके जड़ सड़ जाएंगे, ठीक है। और इसी के कारण से वहां पे ये चीज को आपको ध्यान देना होगा। तो excessive rainfall is detrimental to the crops because it brings about defoliation and rotting of the plant, यानी कि पौधे उसके सड़ जाते हैं और उसके पुष्प वगैरह झड़ जाते हैं। तो इसीलिए हम लोगों को हमेशा जो है सब्जी की खेती जो है थोड़ी सी ऊंची भूमि पे करना चाहिए, जहां पे जल भराव की समस्या ना हो या फिर जहां पे जल भराव नहीं हो। सीपी मौर्य सर क्लास कितने बजे तक चलेगा? क्लास बच्चों ग्यारह सवा ग्यारह तक चलती है, ठीक है जनरली। एग्जाम कब होगा बच्चा? जुलाई एंड या जुलाई एंड तक आपके सारे एग्जाम्स हो जाएंगे। आईसीआर का भी एग्जाम जुलाई एंड तक होगा, ठीक। हम्म जी हाँ सर, चलो बिल्कुल सही बात है, ठीक है। भैया मैंने ये बोला कि पानी जल भराव उसके लिए हानिकारक होता है, ये तो कहीं नहीं बोला कि उसको पानी नहीं देते हैं मोटर से या उसको पाइप से या नल खोल के, ऐसा तो नहीं बोला है मैंने। पानी तो देते ही हो, लेकिन पानी जमना नहीं चाहिए भैया, इसको चीज को समझो। ऐसा थोड़ी ना कि कहीं भी बिना पानी का तो कोई खेती पॉसिबल ही नहीं है। बिना मिट्टी का आप खेती कर सकते हो, लेकिन बिना जल का खेती संभव नहीं है। इस चीज को ध्यान देना। कभी भी अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि खेती के लिए सबसे आवश्यक चीज क्या है, तो मिट्टी आवश्यक नहीं है, लेकिन जल आवश्यक है, ठीक है। जैसे कि बिना मिट्टी के भी खेती होता है, हाइड्रोपोनिक्स, सभी लोग देखते होंगे हाइड्रोपोनिक्स जिसमें साग सब्जी वगैरह उगाया जाता है, वो सॉइललेस कल्चर है, बिना मिट्टी का खेती होता है, लेकिन बिना पानी का खेती संभव नहीं है, ठीक है। जैसे कि आप सिंपल एग्जांपल में ले सकते हो, चना को भी अपने रूम में भिगा के बस छोड़ दो, कोई मिट्टी उट्टी की जरूरत नहीं हुआ, लेकिन फिर भी चना अंकुरित हो जाता है। लेकिन बिना जल का सूखी चना को रख के देखो कभी अंकुरित नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए आपको जो है ये सब चीज़ को ध्यान देना होगा, ठीक है। चलो, हाँ सैंडी सॉइल में करते हैं, हाँ बिल्कुल सही बात है, जो बलुई दोमट मृदा होती है वहीं पे हम लोग ज़्यादातर सब्जी की खेती करते हैं, ठीक है। हाँ सर, लॉग वाटर लॉगिंग नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सही बता रहे हो शिखा। चलो ओके, वाटर रुकना नहीं चाहिए, हाँ बिल्कुल वही बात हम बता रहे थे आप लोगों को। बिना सॉइल के कैसे होगा जागृति सोनी, अरे देख लेना बाबू, हाइड्रोपोनिक्स जो है उस टेक्निक से आपका होता है, ठीक, आप देख सकते हो हाइड्रोपोनिक्स पे, ठीक, वहाँ पे जो आपको बिना वाटर बिना सॉइल की ही खेती की जाती है। चलिए नेक्स्ट है बच्चों, इसमें सोइंग टाइम अगर देखोगे तो इनके सब Chilli खरीफ में अगर बोया गया तो इसको हम लोग मई जून में करेंगे, और अगर समर क्रॉप पे बोया जाएगा तो जनवरी में भी इसको बोया जाता है। जो अभी आप लोग कमेंट कर रहे थे कि सर हम लोग के यहाँ तो इसको ठंडी में उगाते हैं, तो भैया ठंडी में उगाने के लिए ही इसको अगर आपने समर क्रॉप के तरह इसको ट्रीट किया है तो आप इस ठंडी के मौसम में उगाओगे, और अगर आपका नॉर्मल केस में अगर खरीफ के तरह उगाओगे तो मई जून में उगाओगे, तो दोनों ही टाइम सही है, ठीक। लेकिन ideal time for raising nursery जो होता है वो फरवरी से मार्च का समय होता है in the hills of Uttarakhand. Uttarakhand के पहाड़ियों में देखोगे अगर तो उसमें जो है बच्चों फरवरी मार्च के महीने में नर्सरी उगाए जाते हैं मिर्च के, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान देना। नेक्स्ट है ट्रांसप्लांटिंग जो है, अब नर्सरी अगर आप फरवरी मार्च में उगा रहे हो तो ट्रांसप्लांटिंग नॉर्मली जो है जनवरी में आपने बुआई कर दी तो इसकी ट्रांसप्लांटिंग आप 35 से 45 दिन बाद जो है आप कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह से अप्रैल मई का समय जो है ट्रांसप्लांटिंग यानी कि रोपाई के लिए अप्रैल से मई का महीना सबसे ज़्यादा उपयुक्त माना जाता है। अब ये सब चीज़ें जो बता रहा हूँ ना कि कौन सा महीना उपयुक्त माना जाता है रोपान के लिए, ये सब चीज़ें, तो इस सब चीज़ को ध्यान देना, ठीक है। सर लैब में तो बिना सॉइल की ही खेती होती है ना। देखो बच्चा लैब में जो है बिना सॉइल की खेती होती है ये जरूरी नहीं है, लैब में आप गमला में मिट्टी रख के भी खेती कर सकते हो, ठीक है। इंडोर जो एप्लीकेशन होती है वहाँ पे जरूरी नहीं कि हमेशा सॉइल लेस ही कल्चर हो, लैब में आप मिट्टी डाल के भी खेती कर सकते हो, बिना मिट्टी के हाइड्रोपोनिक्स की विधि से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कोई वो नहीं है। अच्छा अच्छा चलो शिक्षा ओके। हाँ सर प्लांट ब्रीडिंग से भी क्वेश्चंस आते हैं, हाँ बिल्कुल आता है। प्लांट ब्रीडिंग जैसे आपको मैंने सिलेबस जो बताया उसमें आपको जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग बताया है, प्लांट फिजियोलॉजी बताया है, इन सबसे क्वेश्चंस आते हैं। कुछ क्वेश्चंस आपके बायोकेमिस्ट्री से आएगा, कुछ क्वेश्चंस आपके माइक्रोबायोलॉजी से आएंगे आईसीआर और सीयूईटी में, ठीक है। तो सब चीज़ें पढ़ाया जाएगा, परेशान नहीं होना है। जल संवर्धन विधि बायो में पढ़े हैं, बिल्कुल। चलो बिल्कुल बिल्कुल, देखो बातें पढ़ने से ज़्यादा जो है बातें करने के चक्कर में रहोगे ना, बात करने का, पढ़ने के लिए दो ही तीन महीने का समय है, बात करने के लिए सारी उम्र पड़ी हुई है। अगर दो तीन महीने नहीं पढ़े ढंग से तो फिर अगले एक साल तक आप लोग बातें करते रह जाओगे, इस चीज़ को ध्यान दे दीजिएगा, ठीक है। इसलिए क्लासेस के दौरान जो है आप लोग क्लासेस पे ध्यान दीजिए, डाउट्स पूछिए, आपस में बातें करें, कहाँ से हो, कैसे हो, तो ये सबसे कोई मतलब नहीं है बच्चा, ठीक है ना। आपको एग्जाम के बाद ना कोई पूछने वाला है कहाँ गए और कहाँ से हो, तो इस सब चीज़ को ध्यान देना, ठीक है बच्चों। चलिए आगे बढ़ते हैं। 400 ग्राम जो बीज जो है हम लोग नॉर्मली सफिशिएंट होता है नर्सरी उगाने के लिए फॉर एक एकड़, ये सब चीज़ें हो गई। अब जो है बच्चों ड्राई Chilli जो सूखी मिर्च होती है ना, उसकी कंस्टिट्यूशन, उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें रहती है, तो 6% डंठी, स्टल्क मतलब होता है डंठी, ठीक। उसके बाद डंठल, 40% जो होता है वो पेरिकार्प यानी कि बाह्य फल भित्ति, बाह्य फल जो रहता है उसका, और चौतीस, चौवन परसेंट जो होता है बच्चों वो बीज रहते हैं। तो 100% सूखी मिर्च की कंस्टिट्यूएंसी की बात कर रहा हूं, तो सूखी मिर्च में सबसे ज्यादा क्या रहता है भैया, बीज रहता है। उसके बाद 6% उसमें डंठल और 40% जो होते हैं उसके ऊपर ही कवर। जैसे आप कभी लाल मिर्च को ऐसे तोड़ोगे तो उसका लाल लाल जो बाहर वाला रीजन रहता है ना, वो सिर्फ 40% रहेगा और बीज आपका रहेगा टोटल 54% और 6% जो होता है बच्चों वो डंठल जो स्टार्टिंग का रहता है ना उसको, ठीक। जो भी किचन में खाना वाना बनाते हो तो लाल मिर्च को कभी तोड़ के देखना, वहां से आपको समझ में आ जाएगा। अभी तक नहीं हुआ है, ठीक है पीसीए बच्चा। हिंदी का क्लासेस अभी तो हिंदी की क्लासेस नहीं शुरू हुई है बच्चों, जल्दी शुरू होगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं बच्चों। ये सब चीजें के बाद long dry period results in flower shedding and fruit fall. ये तो ऑब्वियस सी बात है, अगर बहुत लंबे समय तक सूखा हो जाए, चाहे बहुत ज्यादा पानी पड़ जाए, तो देखो एक्सट्रीमिटीज हमेशा से नुकसानदायक रहा है। एक दिन आप 12 घंटा पढ़ लो और 10 दिन तक ना पढ़ो, और एक दिन आप एक घंटा भी, एक ही घंटा बस हर दिन पढ़ो, तो दोनों ही चीजें आपके लिए नुकसान है ना। तो आप हमेशा मॉडरेशन जो है बहुत अच्छा होता है, ठीक है, किसी भी चीज में। तो वही चीजें यहाँ पे एग्रीकल्चर में भी वाटर की कंडीशन ले लो, चाहे टेम्परेचर की कंडीशन ले लो, हमेशा मॉडरेशन में रहना चाहिए, ठीक है। तो इसी तरह से वाटर कंडीशन अगर बहुत देर तक लंबा सूखी समय रह जाएगा, बहुत लंबा समय तक सूखा पड़ जाएगा, तो इसमें भी आपके फल पुष्प जो होंगे वो झड़ने लगेंगे सूख के, मॉइस्चर की डेहिसेंस हो जाएगा। लेकिन अगर <coughs> बहुत ज़्यादा जल भी मिल गया तब भी वो हमारे आपके पौधे सूखने लगेंगे, तो इस चीज़ को ध्यान देना है। नेक्स्ट है बाई डायरेक्शनल रूट सिस्टम। इसमें जो बच्चों बाई डायरेक्शन में तो दोनों ही दिशा में जो इसकी जड़ जो है वो विस्तारित होती है, तो इसलिए इसको हम लोग क्या कहते हैं, bi directional root system. Next है बच्चों एन ए और ट्राइकोटिनोल जो है ये यूज किया जाता है फ्रूट ड्रॉप को रोकने के लिए। तो आपको स्टार्टिंग में भी बताया था मैंने, नेप्थलीन एसिडिक एसिड का जो है 10 पीपीएम का छिड़काव अगर कर देते हो तो फलों का गिरना जो होता है उसको हम स्टॉप कर सकते हैं, यानी उसको प्रिवेंट कर सकते हैं। तो एन ए ए का यूज या फिर ट्राइकोटिनोल का यूज करके आप फल ड्रॉप को रोका जा सकता है। नेक्स्ट है rains in November and December causes incidence of powdery mildew.
अब पाउडरी मिल्ड्यू क्या है? इरिसिफी पॉलीगोनी से होने वाला एक तरह का कवक जनित रोग है जो कवक से होता है, जिसमें आप देखोगे पत्तियों पर आपको व्हाइट व्हाइट पाउडर देखने को मिलेगा, फंगस स्पोर्स, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं? पाउडरी मिल्ड्यू। तो ये कब होगा? जब आपका बरसात हो जाएगा नवंबर दिसंबर के समय में। अगर आपके खेत में पौधे लगे हैं और नवंबर दिसंबर के समय में अगर बरसात हो गई बच्चों, तो इसके केस में जो आपको हम्म तो फार्म इसमें जो आपको क्या हो जाएगा, वहां पे पाउडरी मिल्ड्यू की इंसिडेंस हो जाएगी। नेक्स्ट है ग्रीन टू ड्राई Chilli का रेशियो जो होता है दस संबंधी एक होता है, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि अगर बच्चों 10 किलो हरी मिर्च को अगर सुखाया जाएगा तो उससे आपको एक किलो जो है ये लाल मिर्च मिलेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है इसका रेशियो जो होती है ग्रीन टू ड्राई Chilli का रेशियो जो होती है वो टेन इज टू वन, दस संबंधी एक होता है, ठीक है। तो इस रेशियो को भी आपको बेसिकली जो है बच्चों ध्यान देना है, ठीक है। चलिए उसके बाद जो है, हाँ जो पूछने पूछ सकते हो बच्चा। हम्म, पाउडरी मिल्ड्यू क्या होता है? पाउडरी मिल्ड्यू जो है बच्चों ये होता है हमारा कवक जनित रोग होता है जो मुख्य रूप से जो है इरिसिफी स्पेसिस के कारण से लगता है। ये जो पाउडरी मिल्ड्यू है ना, इरिसिफी नामक फंगस के कारण से ज्यादातर लगता है, इरिसिफी, ठीक है, स्पेसिस फंगस जनित रोग है। क्या है ये? फंगस से लगने वाला रोग है, फंगस, ठीक है। इस चीज को ध्यान देना बच्चों, ठीक है। चलिए दस इस टू एक, हाँ ये दस संबंधी एक जो है ये हमारा क्या है, इसका दस संबंधी एक जो है इसका अनुपात होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर बच्चों। नेक्स्ट है इसकी कुछ वैरायटीज यानी कि किस्म, मिर्च के कुछ किस्म से भी आपके सवाल पूछे जाते हैं। तो क्या क्या इसका हो जाएगा बच्चा? आंध्रा ज्योति, पूसा ज्वाला, ज्वालामुखी, अर्का लोहित, पंजाब लाल, पंजाब सुरखा और पूसा सदाबहार। ये सब जो आपके वेराइटीज है। देखो अब याद करने का, जैसे जब मिर्च खाते हो तो मुंह जलता है कि नहीं? अगर मान लो कभी तीखा खा लिए तो भागते भागते पानी की तरफ भागते हो, ठीक है। इसी तरह से ज्वाला, ज्वालामुखी, इस तरह के जो वर्ड्स दिखे ना तो समझ लेना है भैया ये मिर्ची तीखापन की बात हो रही है, तो मिर्ची की वैरायटी है, ठीक है। तो पूसा ज्वाला, ज्वालामुखी, ये सब हमारे क्या है, इसकी वैरायटी है। अब इसमें बच्चों कुछ वेराइटीज से आपको पूछा जाता है, जैसे ज्वालामुखी जो होता है ना, ये उच्च सघन फसल उत्पादन के लिए उपयुक्त होता है, यानी कि हाई डेंसिटी प्लांटिंग के लिए उपयुक्त होता है, हाई डेंसिटी प्लांटिंग के लिए उपयुक्त होता है। यानी कि ज्वालामुखी कहाँ होगा, जैसे ज्वालामुखी फटता कब है, जब ज़्यादा इन नीचे जो है ज़्यादा डेंस हो जाता है उसके बाद वो फट जाता है, जब होल्ड नहीं कर पाता उसको। तो इसी तरह से बच्चों ज्वालामुखी जो है हम लोगों की उच्च सघन फसल उत्पादन के लिए उपयुक्त होने वाला मिर्च का किस्म है। उसके बाद वास्कर जो है किस्म बच्चों, ये थ्रिप्स के प्रतिरोधी है, थ्रिप्स और माइट्स, ठीक है, ये दीमक जो होते हैं और थ्रिप्स जो होता है, इन दोनों के प्रतिरोधी किस्म है हमारा वास्कर, ठीक है। तो वास्कर भी वैरायटी है। नेक्स्ट बच्चों अर्का सुफाल जो है वो पाउडरी मिल्ड्यू के प्रति और वायरस जो होते हैं लीफ कर्ल वायरस, उसके प्रति ये प्रतिरोधी किस्म है। तो अर्का सुफाल, तो इस तरह से बच्चों आपको वेराइटीज का नाम ध्यान देना, अर्का सुफाल, ज्वालामुखी, वास्कर, पंजाब लाल, पंजाब सुरखा, पंजाब सदा, पुसा सदाबहार, पुसा ज्वाला, ज्वालामुखी, ये सब आपके वेराइटीज जो एग्जाम में पूछे गए हैं बच्चों, ठीक है। तो इस सब चीज को ध्यान दीजिएगा, ठीक है। सर इसमें रेड कलर कैप्साजेंथिन के कारण से होता है बच्चों, ठीक है।
रेड Chilli को खाने में देखो, रेड Chilli को जो है हम लोग सब्जी वगैरह में एज अ मसाला तो यूज करते ही है, ऐसा थोड़ी ना कि रेड Chilli को नहीं खाया जाता है, ठीक है। ये रेड कलर जो है श्वेता सैनी सही बता रहे हो, कैप्साजेंथिन के कारण से होता है, ठीक है बच्चों। चलिए, हाँ, कैप्साजेंथिन के कारण से होता है। हम्म, हाँ, उसके बाद देखो ये सब जो हमारे कुछ जो वेराइटीज की बात कर रहा था मैं, ये जो हमारा इधर का वेराइटी जो है, ये अर्का सुपाल, ये सब जो भास्कर, ये सब हमारे हाइब्रिड वेराइटीज ही है बच्चों, ठीक है। जो आप लोग पूछ रहे थे कि सर हाइब्रिड वेराइटीज नहीं होता है, तो होता है बच्चों, ठीक। उसके बाद इंसेक्ट एंड पेस्ट की बात अगर करोगे तो Chilli थ्रिप्स, जिसको हम लोग स्क्रीटोथ्रिप्स डोर्सैलिस कहते हैं, इसमें क्या होता है, पत्तियां जो है अंदर के तरफ मुड़ने लगती है। जैसे मान लो ये हमारा लीफ है तो अंदर के तरफ इस तरह से कर्ल हो जाएगा, मुड़ जाएगा, तो इसको क्या कहते हैं, इनवर्ड कर्लिंग ऑफ लीव्स। तो ये किसके कारण से होता है, थ्रिप्स के कारण से होता है। यही थ्रिप्स हमारा क्या है, मुख्य कीट है। किसके लिए, मिर्च के लिए सबसे गंभीर कीट या फिर मुख्य कीट जो होता है बच्चों, ये Chilli थ्रिप्स है। नेक्स्ट है व्हाइट फ्लाई, जिसको बेमिसिया टवासी कहते हैं, ठीक है। तो व्हाइट फ्लाई जो होता है सफेद मक्खी, ठीक है, ये भी हमारा क्या है, तो इसके लिए महत्वपूर्ण आपका कीट है, ठीक है। तो बेमासिका टवासी जो है इसकी महत्वपूर्ण कीट है, व्हाइट फ्लाइज, ठीक है, इस चीज को ध्यान देना। नेक्स्ट है बच्चों, ये जो व्हाइट फ्लाई है ना, ये मुख्य रूप से Chilli मोजाइक वायरस के लिए है, और थ्रिप्स जो है बच्चों ये मुख्य रूप से लीफ कर्ल डिजीज के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पे व्हाइट फ्लाई क्या है ट्रांसफर कर रही है, मोजाइक डिजीज, जिसको हम लोग Chilli मोजाइक वायरस कहते हैं। तो इस चीज को ट्रांसमिशन, इसको वाहक का कार्य कौन कर रहा है, सफेद मक्खी यानी कि व्हाइट फ्लाई। और थ्रिप्स जो होता है बच्चों वो मुख्य रूप से लीफ कर्ल यानी कि पत्ते के जो मुड़ना होता है, इस चीज को प्रसारित करने के लिए, इस चीज को ट्रांसफर करने के लिए, इस चीज को वेक्टर का काम करता है, ठीक। उसके बाद बच्चों ये जो एसीफेट और ट्राइमेथाजेन है, ये दोनों जो है थ्रिप्स और व्हाइट फ्लाई के लिए नियंत्रण के लिए आप यूज कर सकते हो, या तो फिर आप इमिडोक्लोरापिड को स्ट्रेप्टोसाइक्लिन के साथ मिला के भी यूज कर सकते हो। तो ये सब आपके कुछ औषधि जैसे मेडिसिनल दवा का नाम है जिसका आप यूज करके मिर्च में जो है नियंत्रण कर सकते हैं। अब आप जाओगे दुकान पे तो सर ये हमको इमिडाक्लोरोपिड दे दीजिए, तो इमिडाक्लोरोपिड से भी ज़्यादा उनके ट्रेड नेम्स जो है इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि दुकान पे जैसे हम जाते हैं तो एंटीबायोटिक्स लेना होता है, एंटीबायोटिक का नाम दे के बोलते हैं, उसका अंदर का कंपोजिशन थोड़ी ना बोला जाता है। इस तरह से जैसे इमिडाक्लोरोपिड, ये सब हमारे ट्रेड नेम्स नहीं है, ये सब हमारे केमिकल नेम्स है, इनके ट्रेड नेम अलग अलग होता है। जैसे हर्बिसाइड में हम लोग पढ़ते हैं, एलाक्लोर का ट्रेड नेम लासो, एट्राजिन का एट्राटेक्स, ठीक है, ब्यूटाक्लोर का इस तरह से, ठीक है, मैचेट, ठीक है, इस तरह से प्रोपैनिल का हम लोग पढ़ते हैं स्टैम्प एफ थर्टी फोर। तो इस तरह से जो है सबका अलग अलग व्यापार नाम होता है। तो जब हम लोग पढ़ेंगे बच्चों इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड इंटोमोलॉजी में, तो उसमें आपको हर एक जो इंपॉर्टेंट हर, हर क्या कहते हैं पेस्टिसाइड्स है, उन सभी के ट्रेड नेम जो आप लोगों को उसमें बताया जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए आप लोगों को घबराना नहीं है।
ठीक है, ओके, चलिए आगे बढ़ रहे थे तब। नेक्स्ट जो है बच्चों यहाँ पे अगला जो है आपका कैप्सासिन, कैप्सिकम एनम, जिसको हम लोग बेल पेपर कहते हैं या फिर इसको शिमला मिर्च भी कहा जाता है, ठीक है। तो शिमला मिर्च कह लो या फिर इसको बेल पेपर कह लीजिए। तो ओरिजिन इसका क्या हो जाएगा, मेक्सिको। ये भी हमारा Chilli का ही फैमिली से बिलोंग करता है, तो इसका भी उत्पत्ति स्थान क्या हो जाएगा बच्चों, मेक्सिको ही हो जाएगा उत्पत्ति स्थान से रिलेटेड। नेक्स्ट है इसको कॉमन नेम, इसे क्या कहा जाता है, शिमला मिर्च और स्वीट पेपर, इसे शिमला मिर्च और स्वीट पेपर भी कहते हैं। नेक्स्ट है बच्चों इसको China is the major producer of bell pepper in world. India किसके लिए था बच्चों, मिर्च के लिए, लेकिन शिमला मिर्च के लिए बच्चों चाइना मेजर प्रोड्यूसर है, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान देना। Himachal Pradesh is leading supplier of capsicum in off season. जब ऑफ सीजन मतलब होता है जब इसकी सीजन ना रहे बच्चों, उसके केस में जो है आपका कौन सा ऐसा होता है जो यूज होता है, तो शिमला मिर्च का सबसे ज्यादा जो ऑफ सीजन में जो सप्लायर है बच्चों वो आपका कौन है, तो हिमाचल प्रदेश, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान देना, ठीक, ओके। हाँ शिमला मिर्च ये सर BHU में पीसीए ऑप्शन कब तक मिलेगा? देखो बच्चा अभी तक अपडेट नहीं किया है उन्होंने, ठीक है। तो इसमें जो है जब तक कंफर्म ना हो जाए तब तक जो है ये बता पाना मुश्किल है थोड़ा, कब तक मिलेगा। सेलिब्रिटी शॉर्ट सर कितना घंटे पढ़े कि सिलेक्शन मेन कैंपस में हो जाए? तो कितना घंटे पढ़े वाली बात नहीं है बच्चा, देखो कितना घंटे पढ़े, ये घंटे इतना ऐसा नहीं होता कि 10 घंटा पढ़ लोगे तो सिलेक्शन हो जाएगा या 2 घंटा पढ़ोगे तो सिलेक्शन नहीं होगा, इस तरह से नहीं होती है चीज़ें, ठीक है। आप कितना घंटे पढ़े नहीं, कितना पढ़े कि सिलेक्शन हो जाए ये मैं बता सकता हूँ। पूरा सिलेबस पढ़ने पे सिलेक्शन होगा, ठीक, लेकिन कितना घंटे पढ़ रहे हो ये भी हो सकता है। कुछ बच्चे क्या होते हैं 10-10 घंटे तक पढ़ लेते हैं, लेकिन उसमें से उतना प्रोडक्टिव स्टडी, तो हमेशा चीज़ें ध्यान देना बच्चों, हार्ड स्टडी और स्मार्ट स्टडी में ना दोनों में काफ़ी अंतर होता है। तो हमेशा जो है कितने घंटे पढ़ने पे ध्यान मत दीजिए, कितना कंटेंट आपने आज प्रिपेयर किया उस पर फोकस करिएगा। जैसे एक आप अपने सिलेबस को जो क्या करो अलग अलग डिवाइड करो कि इतना डेज टू एग्जाम्स है, हमारे एग्जाम से पहले इतने दिन बचे हैं, उसको ध्यान देकर फिर उसको जो है सिलेबस को आप डिवाइड करिए, बाइफर्केट करिए अलग अलग ग्रुप्स में, और फिर आप अपने डेली टारगेट्स बनाइए और उस डेली टारगेट को हर दिन अचीव करते रहिए, चाहे उसके लिए आपको 10 घंटा लगे, 12 घंटा लगे, 6 घंटा लगे, 8 घंटा लगे, उस पर वेरी नहीं करता है। और उस डेली टारगेट्स को अगर आप अचीव करते जाएंगे तो सिलेक्शन पक्का होगा मेन कैंपस में, ठीक है। चाहे कहीं भी आप जो है सिलेक्शन किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स को जो है इस तरह से आप बच्चों क्रैक कर सकते हो। लेकिन ये नहीं बता सकते कि इतना घंटा कर, पढ़ने से बच्चों तैयारी हो जाएगी, क्योंकि कुछ बच्चे होते हैं जो 4 घंटा पढ़ के निकाल लेते हैं और कुछ बच्चे 12 घंटा तक भी नहीं निकाल पाते, ठीक है। चलिए ठीक है, ओके सर। ऑप्शन है तो पीसीबी, पीसीबी और ये बच्चों, चलिए ओके आगे बढ़ते हैं।
चलिए ये सब चीजें हो गई। अब जो है आगे बढ़ते हैं हम लोग शिमला मिर्च में। तो बात कर रहे थे बच्चों excess of nitrogen with water stress. अगर जो है मान लीजिए पानी का कमी है, यानी कि वहां पे जल की कमी है, और उसी समय अगर आपने मिर्च में एक्सेस नाइट्रोजन दे दिया तो इसके कारण से आपका ब्लोजम एंड रॉट हो जाता है कैप्सिकम में। जैसे आपको कल मैंने बताया था ब्लोजम एंड रॉट बीईआर जो था वो कैल्शियम की कमी के कारण से हो रही थी। इसी तरह से बच्चों वाटर स्ट्रेस यानी कि जल की जब कमी होगी, चाहे जल की अधिकता के कारण से अगर एक्सेस नाइट्रोजन होता है तो उसके कारण से भी आपको यहाँ पे ब्लोजम एंड रॉट देखने को मिलता है बच्चों, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ रहे थे हम लोग। नेक्स्ट कुछ वेराइटी जैसे California, golden wonder, sweet banana, world beater, ये सब क्या है हमारे, तो ऐसे वेराइटीज है जिन्हें यूएसए से इंट्रोड्यूस किया गया है, इंट्रोड्यूस्ड फ्रॉम यूएसए, यानी कि अमेरिका से इन्हें इंट्रोड्यूस किया गया। इंट्रोडक्शन, जैसे देखो कोई भी अगर फॉरेन से कोई भी वेराइटीज को हम लोग भारत में लेकर आते हैं तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं बच्चों, इंट्रोडक्शन कहते हैं, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन में जो है आप लोगों को ऑप्शन दिया तो है पीसीएम, पीसीबी। देखो बच्चा, सर मैं सिर्फ CUET के लिए प्रिपरेशन करती हूँ तो ये सब टॉपिक CUET में आएंगे कि नहीं, बहुत कंफ्यूजन है सर, क्योंकि देखो बच्चा CUET के लिए जो है निधा, निधि सलोनी, CUET के लिए एग्रीकल्चर की सिलेबस जो है अलग है। और एक चीज़ और बता दूं आपको, CUET का सिलेबस ऑलरेडी डिस्कस्ड आपको मिलेगा, ठीक, उस सिलेबस के आधार से जो आपको टॉपिक्स को कवर करना है, ठीक है। उसमें जो आपके कुछ बहुत ही कम चीज जो है फसलें उसमें दिया गया है, ठीक है, CUET के सिलेबस में, ठीक। चलो सर ऑप्शन है तो पीसीबी या पीसीए या पीसीबी या एबीसी। देखो बच्चों BHU में जो है ऑप्शन जो है पीसीए पहले दिया गया था, लेकिन उसको जो है रिवाइज करके इन्होंने जो है एबीसी, पीसीबी या पीसीएम कर दिया है, ठीक है। तो इसकी बातें कर रहे थे, ये जो है अभी तक चेंज नहीं कर किए हैं ये लोग, ठीक। चलो उसके बाद आगे बढ़ते हैं। उसके बाद जो है अर्का बसंत, अर्का मोहिनी, अर्का गौरव, पूसा दीप्ति और पूसा मेघदूत, ये सब भी हमारे क्या है तो कैप्सिकम के कुछ वेराइटीज हैं। उसके बाद बच्चों नेक्स्ट जो आज के लिए आखिरी क्रॉप जो है वो है बच्चों ओकरा, एबेलमोस्कस एस्कुलेंटस, ठीक है। एबेलमोस्कस एस्कुलेंटस बोले तो भिंडी की बात हो रही है, ठीक है बच्चों, भिंडी की बात हो रही है। तो भिंडी में अगर हम बात करेंगे तो भिंडी का जो कुल होता है बच्चों वो मालवेसी होती है, ओरिजिन इसकी अफ्रीका है, यानी कि उत्पत्ति स्थान इसका क्या हो जाएगा बच्चों, अफ्रीका इसकी उत्पत्ति स्थान है, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान दीजिएगा।
शर्मिला देवी, क्या क्वेश्चन है बेटा? सर इंडिया में कौन कौन सा स्टेट में सबसे ज़्यादा शिमला मिर्च उगाया जाता है? देखो ये सब जो है बच्चों हिमाचल प्रदेश में जो है सबसे ज़्यादा खेती होती है, और करेंट डाटा पे बेस्ड जो है हम लोग लास्ट में आप लोगों को करंट अफेयर की क्लासेस में बताएंगे, ठीक है। चलो सर यूपी कैडेट में आते हैं ना क्वेश्चंस? हाँ आता है बच्चा ये सब जो है सर ये यूपी कैडेट में आते हैं क्वेश्चंस, हाँ सही बात है। चलो आगे बढ़ते हैं फिर। इसका जो West Bengal is the lead producer followed by Bihar, यानी कि भिंडी के लिए सबसे बड़ा उत्पादक जो है वो कौन है बच्चों? तो वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल, और उसके बाद followed by Bihar. Higher iodine content, देखो भिंडी में जो है आयोडीन की मात्रा प्रचुर मात्रा में, ज़्यादा मात्रा में होती है, जिसके कारण से देखो आप लोगों ने देखा होगा हमेशा आयोडीन की कमी से जो गल गांठ ये जो है यहाँ पे गोइटर की समस्या आती है। तो आयोडीन की मात्रा प्रचुर मात्रा में वहाँ पे आयोडीन होने के कारण क्या होता है, यहाँ पे जो है गोइटर को कंट्रोल किया जा सकता है। नेक्स्ट है बच्चों, it is a tropical crop. Tropical के साथ साथ ना वार्म सीजन वेजिटेबल भी है। ये क्या है बच्चों? वार्म सीजन वेजिटेबल। क्योंकि कई बार क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा हमारा वार्म सीजन क्रॉप है, तो वार्म सीजन क्रॉप में आपको भिंडी को ध्यान देना होगा। ये हमारा वार्म सीजन क्रॉप भी है और ट्रॉपिकल रीजन में इसको ज़्यादातर उगाया जाता है, इसलिए इसको हम लोग ट्रॉपिकल क्रॉप भी कह सकते हैं। नेक्स्ट बच्चों, root and stem are used for clearing cane juice in the preparation of gur. देखो यानी कि जब गुड़ की उत्पादन, गुड़ बनाते हैं, ठीक है, तो गुड़ बनाते समय जो शुगर केन की जो जूस रहती है उसकी सफाई यानी कि उसको जो क्लियर ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए जो है इसकी रूट्स और स्टीम का प्रयोग किया जाता है। किसके रूट्स का बच्चों? तो भिंडी के रूट्स का यूज किया जाता है। ये अनोखा एक पॉइंट है, इसको जरूर से थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा अमेजिंग पॉइंट है, ठीक, जो आप लोगों को शायद ना पता हो। तो बच्चों रूट एंड स्टीम का यूज हम लोग करते हैं इसको केन जूस को क्लियर करने के लिए। इसमें जैसे भिंडी अगर आप खाते हो तो भिंडी चिपचिपा जो होता है, ठीक है, ठीक है, तो ये चिपचिपा जो है बच्चों किसके कारण से होता है, किस चीज के वजह से होता है? तो ये चिपचिपा बच्चों म्यूसिलेज के कारण से होता है, ठीक है। तो चिपचिपा यहाँ पे म्यूसिलेज is present, mucilage की उपस्थिति के कारण से जो बच्चों यहाँ पे चिपचिपापन आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट बच्चों, as temperature above 42 degree centigrade flower और बड्स जो होते हैं वो ड्रॉप हो जाते हैं। ये तो आपको हमेशा से बताया हूँ कि लो टेम्परेचर भी नुकसानदायक है और हाई टेम्परेचर भी नुकसानदायक है, यानी कि अगर 20 डिग्री से कम रहेगा तो आपके जर्मिनेट नहीं होंगे, 42 डिग्री से ज़्यादा होंगे तो फल गिर जाएंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा आप लोग, हमेशा से एक्सट्रीमिटीज पे आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट है नॉर्मल ग्रोथ के लिए 20 से 24 से 28 डिग्री के जो टेम्परेचर होता है बच्चों वो सबसे उपयुक्त माना जाता है फॉर नॉर्मल ग्रोथ, यानी कि सामान्य वृद्धि विकास के लिए आपको 24 से 28 डिग्री की तापमान जो होती है वो बहुत अच्छा माना जाता है। Longer fruits are used for fresh market, यानी कि अगर हम बात करेंगे मार्केट्स में ज़्यादातर जो पसंद करते हैं लोग वो कैसे फल होते हैं बच्चों, तो लंबे फल जो होते हैं, लंबे जो भिंडी होते हैं उसको ज़्यादातर कंसीडर किया जाता है फॉर फ्रेश मार्केट्स के लिए, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान देना है।
हेलो सर, एप्लीकेशन का लॉन्चिंग हो गया? अभी नहीं हुआ है बच्चा, ठीक है। एप्लीकेशन की लॉन्चिंग जो है जल्दी हो जाएगा, ठीक है, किसी भी दिन हो सकता है इस वीक के अंदर, एक दो दिन में।
जब तक बीत न जाए बीत न जाए।
चलिए ओके।
हम बैठ के पढ़े होते पता नहीं कहाँ।
अमित कुमार, अभी नहीं हुआ है बच्चा ऐप लॉन्च, ठीक है, होगा जल्दी। आगे बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट है second important crop for export after onion, यानी कि प्याज के बाद निर्यात के लिए दूसरी महत्वपूर्ण जो फसल है बच्चों वो आपका भिंडी है, ठीक है। अगर सबसे ज्यादा निर्यात होने वाली सब्जी अगर फसल की बात करोगे तो ऑनियन है, लेकिन दूसरे नंबर पे जो है बच्चों आपका भिंडी आता है। नेक्स्ट है बच्चों फॉर एक्सपोर्ट स्टैंडर्ड साइज। जैसे देखो अगर हम लोग किसी भी चीज को निर्यात करते हैं किसी और अन्य कंट्री में या अन्य जगह पर, ठीक है, तो उसमें आप देखोगे तो वहां पर आपको एक क्वालिटी असेसमेंट होती है। जैसे अगर मान लो मुझे यहाँ से कुछ चीज़ें मैंने उत्पादन किया, उसको अमेरिका भेजना है, तो मेरी प्रोडक्ट के अंदर वो स्टैंडर्ड क्वालिटी होना चाहिए जो अमेरिका में डिमांड किया गया है या अमेरिका में जो निर्धारित किया गया है। इसी तरह से आपके भिंडी का भी स्टैंडर्ड साइज जो है आपका 6 से 8 सेंटीमीटर होना चाहिए, तभी जो है आप इसको एक्सपोर्ट क्वालिटी के लिए इसको यूज कर सकते हो। तो ये स्टैंडर्ड साइज जिसको हम लोग मानक आकार जो कहते हैं निर्यात के लिए, वो 6 से 8 सेंटीमीटर होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाता है बच्चों, मेजर पेस्ट ऑफ ओकरा, यानी कि भिंडी की सबसे महत्वपूर्ण कीट तो क्या होता है? फल छेदक यानी कि फ्रूट बोरर। तो देखो यहां पर देखना बच्चों, कहीं कहीं आपका थ्रिप्स है, नहीं तो ज्यादातर केस में जो है फ्रूट बोरर है, ठीक है। तो फ्रूट बोरर मेजर पेस्ट होता है। उसके बाद बच्चों येलो वेन मोजाइक वायरस जो होते हैं, ये वायरस के कारण से होने वाला रोग है और प्रसारित किसके कारण से होता है? व्हाइट फ्लाई के कारण से। वहां पर भी आपको बताया था मैंने चिली मोजाइक, वहां पर भी सफेद मक्खी वहां पे भी वेक्टर का काम कर रहा था। तो मोजाइक में ज्यादातर ऐसे एक्सेप्शन नहीं है, लेकिन थ्रिप्स जो एक्सेप्शन था वो हमारा लीफ कर्ल के लिए था चिली में, इस चीज को नोट कर लेना, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट है बच्चा यहाँ पे सीड रेट जो है सामान्य खरीफ सीजन में अगर आप उगाते हो तो दस, आठ से दस केजी प्रति हेक्टर के हिसाब से देते हो, और अगर आप स्प्रिंग सीजन में उगाते हो तो 18 से 20 केजी प्रति हेक्टर के हिसाब से देते हो समर सीजन के लिए, ठीक है। यानी कि if you are growing it as a जायद क्रॉप के रूप में उगाते हैं तो आपका बीज दर ज्यादा होता है, क्योंकि वहां पर जो है मॉइस्चर स्ट्रेस, मॉइस्चर की अवेलेबिलिटी, इस सब पे जो है थोड़ी सी इश्यूज रहती है, इस वजह से हम लोग वहां पे बीज दर ज्यादा देते हैं। लेकिन खरीफ में जो है आपका मॉइस्चर अबंडेंस में रहता है, इसलिए हम लोग की बीज दर क्या होती है, कम होती है, ठीक है बच्चों। हाँ सेम देखो बच्चा, हाँ खुशी जो आप बता रहे थे कि सेम वेराइटी जो होती है बहुत से में मिलता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देना होगा कि जो आपका सेम वेराइटी रहेगा ना वो कतई नहीं पूछा जाता है। जहाँ, जहाँ पे जो जैसे एक ही वेराइटी है, अगर देखो चाहे एक ही ब्रीड्स, जब एनिमल हस्बेंड्री शुरू करूंगा तो उसमें ब्रीड्स वगैरह आते हैं, तो एक ही ब्रीड अगर अलग अलग उसमें रहता है ना तो कई बार आपको एग्जाम में इस तरह से नहीं पूछा जाएगा। जो पेक्यूलियर वेराइटीज होते हैं ना क्रॉप्स के, उन्हीं को आपको एग्जाम में ध्यान देना है। ये नहीं कि सेम वेराइटीज अगर दो तीन फसल में है तो वही वेराइटीज आपको कभी नहीं, कतई नहीं पूछा जाएगा एग्जाम में, ठीक।
एमसीक्यू जो है बच्चों, अब अगला सेशन जो होगा ना, जो नेक्स्ट वीक आप लोग की क्लासेस होंगी, उसमें हम लोग एमसीक्यू से ही शुरुआत करेंगे। दो लेक्चर्स आपको एमसीक्यू के मिलेंगे, ठीक है। मैथ वाले एजी के लिए अप्लाई कर सकते हैं बच्चों, लेकिन मैथ से ही करना पड़ेगा यूपी कैडेट में, ठीक है। तो ये चीज़ को आप लोग क्लियर कर लीजिए। हाँ आने वाला है अनुज, चलो ओके। उसके बाद आगे बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट जो है यहाँ पे वेराइटी से रिलेटेड, जैसे पूसा सावनी, पूसा सावनी जो है ना दिवस निष्प्रभावी है और स्पाइनलेस है। स्पाइनलेस मतलब उस पर जो कांटे वगैरह जो है भिंडी पे जो थोड़े थोड़े स्पाइन्स रहते हैं वो नहीं प्रेजेंट रहता है। किस वेराइटी में? पूसा सावनी में। नेक्स्ट बच्चों प्रभानी क्रांति और वर्षा उपहार, ठीक है। तो व्हाइट फ्लाई रेसिस्टेंस होता है, यानी कि ये हमारा सफेद मक्खी प्रतिरोधी किस्म हमारा प्रभानी क्रांति और वर्षा उपहार। तो ये दो वेराइटीज को भी आपको बेसिकली ध्यान देना है। नेक्स्ट बच्चा अर्का अभय और पंजाब पद्मिनी। अब देखो ये प्रभानी क्रांति जो है ना, ये क्वेश्चन पूछा गया एक बार कि प्रभानी क्रांति किस चीज से संबंधित है, तो प्रभानी क्रांति जो है बच्चा ये भिंडी खेती यानी कि ओकरा कल्टीवेशन से संबंधित है, ठीक है। और प्रभानी क्रांति क्या है, तो वेराइटी भी है हमारा भिंडी का, ठीक। उसका it is good source of vitamin A B proteins and minerals, और आयोडीन भी इसमें प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, इसलिए इसको गला गांठ यानी कि गोइटर रोग के लिए उपयुक्त माना जाता है, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, it can be successfully grown in rainy season even in the heavy rainfall areas में भी इसको ग्रो किया जा सकता है। लेकिन ये फ्रॉस्ट इंजरी मतलब पाला के प्रति जो है ये क्या होते हैं, गंभीर होते हैं। तो पाला के प्रति तो हर फसल आप देख रहे हो कि गंभीर होता है, जैसे पाला मार देता है ना फसलों में तो आपका नुकसान हो जाता है, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान देना है। चलिए Ghanshyam Kumar sir, crash batch में कितना फीस है? देखो बच्चों ये सब चीजें ऐप लॉन्च होने के बाद जो आप लोगों को सारी चीजें क्लियर होंगी फीस वीस के बारे में, ठीक है बच्चों। चलिए अभी जो है हम लोग चलिए आगे बढ़ते हैं। नॉर्मली भिंडी जो होते हैं ये ससेप्टेबल होता है, seed fail to germinate above below 20, अगर 20 डिग्री से कम पे तापमान होगा तो बीज आपके अंकुरित नहीं होंगे, इस चीज को ध्यान दीजिएगा। बीज जो है आपका 20 डिग्री से कम होने पे अंकुरित नहीं हो सकता है और 42 डिग्री से ऊपर होने पे आपके फल झड़ जाते हैं। तो दोनों ही आपको एक्सट्रीम एंड्स आपको पता होना चाहिए। Normally the crop is grown between जनवरी से मार्च एंड जून से अगस्त, ये दो सीजन जो है, जैसे आपको बताया ना मैंने, जून से अगस्त में आप खरीफ सीजन लेते हो और जनवरी से मार्च में आप समर सीजन लेते हो। तो जनवरी से मार्च के लिए आपका बीज दर 18 से 20 केजी हो जाता है और आपका जो है यहाँ पे जून से अगस्त के लिए आपका बीज दर जो होता है वो 8 से 10 केजी प्रति हेक्टेयर हो जाते हैं। तो ये दोनों ही चीजें जो आपके दोनों सीजन के हिसाब से आपके बीज दर अलग अलग होते हैं। नेक्स्ट है hybrid varieties are planting at the spacing of बीस पचहत्तर इंटू तीस सेंटीमीटर, ठीक है। और एक चीज और, प्री सोकिंग, प्री सोकिंग जो है किया जाता है irrigation three days, pre soaking irrigation जो होता है वो 3 से 4 days before sowing is beneficial. अगर बुआई से पहले अगर आपने इरिगेशन दे दिया इसको, ठीक है, प्री सोइंग इरिगेशन, तो ये हमारे लिए क्या होता है, लाभदायक होता है, ठीक है।
उसके बाद इसके, इससे क्या होता है कि जर्मिनेशन में आपका आसान होता है, ठीक है। जब अंकुरित होते हैं बीज तो वो आसान हो जाता है। Seed germinate in about four to five days में इसके बीज जो होते हैं वो अंकुरित हो जाते हैं। और किसी भी पौधे में अगर देखते हो बुआई से पूर्व सिंचाई जो है होता है वो थोड़ा लाभदायक हो जाता है, क्योंकि अंकुरन के समय मॉइस्चर नमी वगैरह जो है मिल जाता है। नेक्स्ट है इसमें एनपीके सौ के जी, साठ के जी और पचास के जी के रेशियो में हमें दे सकते हैं। नेक्स्ट है बच्चों, light irrigation is given soon after seed sowing to ensure good germination. जैसे आप अगर सब्जी लगाया जाता है, चाहे ट्रांसप्लांटिंग की जाती है, तो उसके बाद आप देखते होंगे बच्चों, हाँ शेड्यूल आने पे पता चल जाएगा बच्चों, ठीक है, नेक्स्ट क्लास कब और किस दिन होगा, ठीक। मोस्ट प्रोबेबली यही टाइमिंग रहेगी, लेकिन आप लोगों को शेड्यूल मिल जाएगा कल शाम तक, ठीक है। तो उसके बाद आप देख लीजिएगा, वहाँ से कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अब लाइट सोइंग इरिगेशन जो होता है दिया जाता है ताकि अंकुरण अच्छे से हो सके बच्चों, ठीक है। उसके अलावा आपको ध्यान देना है the crop is irrigated at an interval of four to five days. जैसे देखो अभी का मौसम जो है, अभी क्या है, बहुत ज़्यादा गर्मी है बच्चों, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हमेशा फ्रीक्वेंट इरिगेशन देनी पड़ती है सब्जी वाले फसल जो अगर अभी के मौसम में अगर कोई खेती कर रहा है तो, तो इसीलिए प्री सोइंग इरिगेशन के साथ साथ इरिगेशन चार पाँच दिन के इंटरवल में समर सीजन में देना पड़ता है, यानी कि विंटर वाले सीजन आपको देने की जरूरत नहीं है, लेकिन समर में आपको देना होगा। मॉइस्चर स्ट्रेस और फ्रूट सेटिंग के करने से क्या होता है, फ्रूट की क्वालिटी घट जाती है और फल जो है गिरने लगते हैं, जिसके कारण से उत्पादन भी घट जाती है। तो फ्रूट यील्ड कम होता है और उत्पादन कम होती है, ये दोनों ही चीजें आपको ध्यान देना होगा, ठीक। Next, normal the fruit crop is irrigated by adopting furrow method for irrigation. अब फॉरो मेथड आप लोग जानते हो, इस तरह से बना दिया जाता है, इस पे आपको फसल लगाया जाता है, यहाँ मेड़ से जो आपकी सिंचाई की जाती है। इसी विधि को हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, फॉरो इरिगेटेड मेथड कहते हैं या फॉरो विधि कहते हैं। तो ये जो है ज्यादातर मुख्य रूप से उगाया जाता है, ठीक है। हाँ बुधवार से चलेगा क्लास, मुझे भी लग रहा है वेडनेसडे, चलो ओके। नेक्स्ट जो है आप लोगों को ध्यान देना होगा बच्चों, fruits are already for harvest in about 45 to 60 days में आपके फूड फ्रूट जो होते हैं वो हार्वेस्ट करने के लायक हो जाते हैं 60 दिन में, यानी कितने दिन में, 4 दिन में अंकुरित हो रहा है और 60 दिन में आपके पौधे तोड़ने लायक हो जाते हैं, ठीक है। और इसमें टेंडर पॉट्स भी, जो टेंडर फ्रूट्स होते हैं चाहे जो वेजिटेबल होते हैं उनको कंज्यूम किया जाता है। Frequent keeping pods fruit development and prevents the pods from growing into large. जैसे कि हम लोग किसी भी चीज़ की जब खेती करते हो तो पौधे को बहुत बड़ा यानी कि मेच्योरिटी से ज़्यादा एज तक नहीं छोड़ना चाहिए खेतों में। क्या होता है, उसकी साइज जो है एबनॉर्मल टू लार्ज हो जाती है और टेस्ट भी कम हो जाता है और वो अलग टाइप के जो आपके फ्लेवर्स उसमें आने लगते हैं। इसलिए आपको हमेशा टेंडर पॉड्स को जो है हार्वेस्ट करना चाहिए, ठीक है। और उसके लिए आपका समय क्या होता है, तो आपको सबसे पहले 45 से 60 दिन के अंदर जो आपको तोड़ना चाहिए। और एक नहीं, फ्रीक्वेंट पिकिंग भी जरूरी है। ये नहीं कि आप तोड़े ही नहीं तो आपके फल वही रहेंगे और लार्ज हो जाएंगे, लेकिन अगर आप समय समय पर तोड़ते रहेंगे तो आपके नए नए जो है उसमें वेजिटेबल्स आता रहेगा, ठीक है। और आपका फ्रेश फ्लश ऑफ वेजिटेबल्स आपको मिलेंगे, ठीक है। तो ये सब कुछ पॉइंट्स था बच्चों भिंडी खेती से रिलेटेड। बाकी जो भी चीज़ें जो आपका डाउट्स है, वो सारी चीज़ें जो है बच्चों हम लोग एमसीक्यू सेशंस जब करेंगे ना तो उसमें आप लोगों को और क्लियर जो है, हाँ अगली क्लास जो होगी बच्चों, आने वाली क्लास में हम लोग एमसीक्यू कराएंगे, ठीक है। जो आपका नेक्स्ट वीक जो होने वाला है एग्रीकल्चर की दो क्लासेस आपको बैक टू बैक बच्चों एमसीक्यूज पे रहेगा। जो आप हॉर्टिकल्चर में अभी तक पढ़े हो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स, ये जो चार वेजिटेबल पढ़े हो, इंट्रोडक्टरी क्लास था आपका वेजिटेबल का, तो इन सब जो पांच लेक्चर्स है इस सब पे बेस्ड जो है आपके हॉर्टिकल्चर का आज I hope आज बारहवां लेक्चर था, ठीक है, तो इस साल तेरहवां लेक्चर है आज, थर्टीन, तो ये तेरह लेक्चर हॉर्टिकल्चर के आप लोग रिवाइज कर लीजिएगा। आप लोगों के पास व्यापक दो तीन दिन का समय है, तेरह लेक्चर्स को रिवाइज करके इन्हीं तेरह लेक्चर पे बेस्ट एमसीक्यूज लेकर जो है मैं आऊंगा अगले हफ्ते, ठीक है। तो तब तक के लिए सभी लोग जो है पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए, फिर मिलेंगे अगली क्लास में। तब तक के लिए सभी लोग टेक केयर, बाय बाय।